Guys OnePlus 9RT India में नहीं आने वाला। poco x4 की भी इंडिया में आने की न्यूज आ रही है और भी बहुत ज्यादा जबरदस्त जबरदस्त tech news है आज के इस के एपिसोड में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the episode number 226 of TTS Tech News. So let's begin. Guys TTS का मतलब ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे में बहुत ही छोटे मैनर में आप लोग को दुनिया की सारी टेक की खबरों से अपडेटेड रखता हूं। तो बिना टाइम पास किए अगर दुनिया की खबरों से अपडेटेड रहना तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो। With that let's start our tech news with the other category. तो अदर कैटेगरी में सबसे पहली न्यूज तो एप्पल की तरफ से आ रही है। एप्पल ने बोल दिया फाइनली, ऐसा ऑफिशियली खबर आ रही है कि भाई एप्पल इंडिया में दो एकदम ब्रिक एंड मॉर्टर स्टोर खोलने वाला है। लिटरली एक ऑफलाइन स्टोर, एक नहीं दो, एक Delhi में एक मुंबई में। तो या चलो बहुत बढ़िया। और वो लोग हायरिंग करना भी स्टार्ट कर चुके हैं। उसके बाद बड़ी खबर आ रही है मीडियाटेक की तरफ से। भाई मीडियाटेक ने मचा डाला है क्वाइट लिटरली। मतलब मीडियाटेक ने अभी अनवील किया अपना मीडियाटेक Dimensity 9000 प्रोसेसर। भाई क्या जबरदस्त प्रोसेसर है, इसमें एकदम ब्रांड न्यू आर्किटेक्चर वाला चिपसेट है। कॉर्टेक्स X2 वाला मेन कोर है इसके अंदर और उसके बाद कॉर्टेक्स A70 वाले कोर्स है। तो ठीक है, वो सब इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है ये 4 नैनोमीटर बना है। तो सोचो कितना ज्यादा पावर एफिशिएंट होगा। एंड इसका शायद से अभी जो बीच में एन टू स्कोर लीक हो रहा था कि भाई एक मीडियाटेक का प्रोसेसर आने वाला है जिसमें 10 लाख के ऊपर का स्कोर आया है, शायद से ये वही चिपसेट है जिसका नाम इन लोग 2000 से हटा के 9000 कर दिए हैं। एंड भाई क्या ही जबरदस्त दिख रहा है। इसमें LPDDR5X का सपोर्ट भी है। भाई साहब क्या भारी दिख रहा है भाई, लिटरली बहुत जबरदस्त दिख रहा है। आने दो फिर देखेंगे। बाकी देखो आज 20 तारीख है, 30 तारीख को ही क्वालकॉम भी आने वाला है। तो देखो क्वालकॉम ये जो अपना नेक्स्ट प्रोसेसर लाने वाला है 8 जेन 1, इसमें क्या उखाड़ता है वो भी देखने वाली बात होगी, तो वेट करो थोड़ा सा। बाकी Ford एंड जनरल मोटर्स जो है इन लोग की थोड़ी फट रही है भाई। इन लोग के जो गाड़ियों में चिप्स का बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है, उसकी वजह से गाड़ियों का जो प्रोडक्शन है वो भी डिले हो रहा है because of the chip shortage issues. तो ये लोग सब मिल के ना बहुत सारी कंपनीज के साथ में चिप मैन्युफैक्चरर्स जो है जिसके पास चिप की फैब लैब्स है, फॉर एग्जाम्पल क्वालकॉम के पास तो नहीं है भाई, जो टीएसएमसी है, उसके बाद I think Intel भी है। बेसिकली सब कंपनीज के साथ में कोलैब करके इन लोग Chip Shortage को ईज करने का ट्राई आउट कर रहे हैं। अच्छी बात है भाई, अगर कुछ करेंगे मिलके तो शायद से कुछ हो सके। थोड़ा सा वेट करो, देखते हैं क्या है। बाकी कार्स की बात कर रहा हूँ तो Apple Car की भी न्यूज आ रही है। ऐसा सुनने में आ रहा है कि 2025 तक के एप्पल की एक कार आने वाली है जिसके अंदर ना स्टीयरिंग होगा ना कोई पैडल होगा। समझ रहे हो भाई? <laughs> मतलब सोचो पब्लिक को कितना मतलब कितना ज्यादा ट्रस्ट देना पड़ेगा ऐसी कार में बैठने के लिए। आप बैठोगे क्या, सच बताना, अगर आपको एक कार दिखे जिसके अंदर ना स्टीयरिंग हो ना कोई पैडल हो, आप उसमें बैठोगे क्या? मेरे को डेफिनेटली बताना भाई। बट एप्पल है भाई, कुछ भी कर सकता है। एंड डेफिनेटली 10-15 किडनी तैयार रखना उसके लिए अगर आपको परचेज करना है कभी तो। बाकी एक मालवेयर घूम रहा है एंड्रॉइड के अंदर, Joker Malware करके। अगर आपके फोन में आपने कुछ भी ऐसा, इवन जो प्ले स्टोर है उसके ऊपर भी है भाई, बहुत सारे गूगल ने एप्लीकेशन रिमूव किए हैं जो आपकी डिटेल्स वगैरह उड़ा ले जाता है। थोड़ा सा सावधान रहो भाई, फालतू चीजें मत इंस्टॉल करो जिसके ऊपर तुमको ट्रस्ट नहीं है स्पेशली। तो यार ये थी सारी अदर कैटेगरी की न्यूज। अब हम लोग स्मार्टफोन की तरफ बढ़े तो भाई यहाँ पर बहुत जबरदस्त जबरदस्त न्यूज है। सबसे पहले तो Exynos जो है, ये प्रोसेसर के बारे में इसका Geekbench बेंचमार्क लीक हुआ है and it does not seem that good bro मजा नहीं आ रहा है। थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं एक्चुअल में आने दो, फिर देखा जाएगा। आई मीन टेंसर तो आपको पता ही होगा भाई टेंसर के साथ में कैसा हुआ है। भाई उसके बेंचमार्क तो बहुत कम दिख रहे हैं, लेकिन परफॉर्मेंस काफी डिसेंट है उसका। लेकिन भाई वही बात है, टेंसर और एक्सिनोस सेम बने हुए हैं। अब देखते भाई लॉन्च होने तो फिर देखा जाएगा। बाकी उसके बाद ऐसा सुनने में आ रहा है कि नेक्स्ट ईयर के iPhones के अंदर हमको Type C पोर्ट देखने को मिल सकता है। आई मीन अगर आपने कुछ दिनों पहले मेरी tech news देखी होगी तो मैंने कुछ टाइम पहले एकदम वाइल्ड कार्ड फेंका था, एकदम वाइल्ड प्रेडिक्शन मारा था कि जो सस्ते वाले आईफोन है, नॉन प्रो आईफोन, उसके अंदर लाइटनिंग पोर्ट ही होगा या तो फिर कोई भी पोर्ट नहीं होगा। एंड जो महंगे वाले आईफोन है प्रो वाले, उसके अंदर हमको थंडरबोल्ट वाला पोर्ट देखने को मिल सकता है, मतलब थंडरबोल्ट केपेबल शायद से यूएसबी Type C पोर्ट देखने को मिल जाएगा, विच इज क्रेजी. मैंने उधर पे भी बोला था, लेकिन भाई ये मेरी प्रिडिक्शन थी और ऐसा लग रहा है कि भाई ये चीज सच हो सकती है। सोचो भाई इतना वाइल्ड प्रिडिक्शन भी सच हो जाए तो फिर क्या होगा। उसके बाद अगर बात करूँ तो Xiaomi का एक फोन आने वाला है Xiaomi 12X करके। अभी लास्ट tech news में मैंने आप लोग को बताया था कि Xiaomi का 12 मिनी आने वाला है स्नैपड्रैगन 870 के साथ में, तो उसका नाम 12 मिनी नहीं होगा, उसका नाम Xiaomi 12X होगा। तो ठीक है भाई देख लो। बाकी X बहुत सही नाम रखा ना। पहले कैसा होता था, फोन जो है स्मार्टफोन की साइजेस छोटी होती थी और लोगों ने उसको छोड़ के आगे बढ़ गए, तो लोग अपने X पे जाएंगे। वाओ इंप्रेसिव, अच्छा स्टाइलिंग है। बाकी ऐसा कंपनी ने सोच के नहीं रखा, मैं ऐसा बकबक करो। बाकी आगे बढ़े अगर हम तो Redmi Note 11 Pro जो है उसके बारे में न्यूज आ रही है कि भाई इस बार जब इंडिया में ये Redmi Note 11 Pro आएगा तो फिर से स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर के साथ में आएगा, Snapdragon 750G। 750G don't you think बहुत पुराना हो गया भाई। अभी Mi 10i वगैरह में आया था भाई, अभी देखते क्या है, लॉन्च होने तो फिर देखा जाएगा। बाकी Redmi का K50 सुनने में आ रहा है कि ये जो Dimensity 9000 लॉन्च हुआ है इसके साथ में ही आएगा भाई, मजा आएगा भाई, लिटरली मजा आएगा आने दो। बाकी Realme की तरफ से एक न्यूज आ रही है कि Realme वाला Realme GT 2 Pro निकालने वाला है, जिसके अंदर हमको नया वाला Qualcomm का Snapdragon 8 Gen 1 जो प्रोसेसर होने वाला है वो प्रोसेसर के साथ में आएगा। ये एक फुल फ्लेज फ्लैगशिप होने वाला है। ठीक है भाई, Realme बहुत सारे Smartphones के मतलब क्राइटेरियाज में घुसने की कोशिश कर रहा है। एक फ्लैगशिप हो गया, एक गेमिंग सीरीज हो गई उसकी, फिर एक कैमरा सीरीज है, तो ऐसा हर जगह Realme घुसने की कोशिश कर रहा है। अभी देखते क्या करते हैं। बाकी पोको जो है उसके बारे में ऐसा सुनने में आ रहा है कि पोको X4 शायद से इंडिया में आ सकता है कुछ ही टाइम के अंदर, तो थोड़ा सा वेट करो भाई, देखते हैं क्या, क्या करता है पोको X4 वाला। I mean Poco X series बहुत जबरदस्त रहती है टू बी ऑनेस्ट, बट जो पोको X2 जब से ब्रेक वगैरह हुआ है ना तब से थोड़ा सा मेरे को पर्सनली जो थोड़ा ट्रस्ट है ना वो टूटने लगा है। बट थोड़ा सा वेट करो, देखते हैं क्या निकालता है इस बार पोको वाला। बाकी OnePlus 9RT जो था ये फोन भाई बहुत जबरदस्त फोन बनाया था इस बार इन लोग ने, एंड इंडिया में आने वाला था, बहुत बातें हो रही थी भाई अक्टूबर में आ जाएगा, अक्टूबर के स्टार्टिंग में आ जाएगा, आया ही नहीं भाई, लॉन्च ही नहीं किया इन लोग ने। बाकी अभी ऐसा सुनने में आ रहा है कि OnePlus RT करके कोई फोन आ सकता है ग्लोबल मार्केट में। OnePlus 9 को 9 हटा के RT, मतलब जो 9RT लॉन्च हुआ था उसको RT बना के ग्लोबल मार्केट में इन लोग लॉन्च करने वाले हैं। आई मीन क्यों भाई, मतलब इतना सिंपल जो प्रोग्रेशन तुम्हारा चल रहा है उसको चलने दो, जबरदस्ती क्यों तोड़ रहे हो लाइन और पब्लिक को कंफ्यूज कर रहा हूँ, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। तो थोड़ा सा वेट करो, देखते हैं ये OnePlus RT क्या करता है, अच्छा फोन होता है या फिर हक देता है, पता नहीं भाई। और अगर ये जो नाइन आर टी आया था वही वाला फोन इन लोग रीब्रांड करके लाते हैं तो फिर लिटरली मजा आएगा, क्योंकि ट्रिपल एट प्रोसेसर भाई बहुत जबरदस्त, वन ट्वेंटी एच एमोलेड डिस्प्ले, पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी है एंड उसके अंदर हमको सिक्सटी फाइव वाट का चार्जर भी देखने को मिलता है, कैमरा भी डिसेंट है भाई। सो देखते हैं, थोड़ा सा वेट करो, देखते हैं क्या होता है भाई वन प्लस वाला क्या करता है इस बार। तो बाकी ये थी सारी Smartphones की न्यूज। अब हम लोग गैजेट्स की तरफ बढ़े तो भाई यहाँ पर सबसे पहले तो एक न्यूज ये आ रही है, I mean ये काइंड ऑफ गैजेट की न्यूज नहीं है, एक एनएफटी आपको पता ही होगा, बहुत सारे लोग अभी तक के इस चीज से मतलब अनजान है। एनएफटी का होता है, मैं आपको बता दूं, non fungible token I think उसको बोलते हैं। तो ये कैसा होता है, लाइक अभी मेरे को जहां तक याद है ना कि एक बंदे ने ट्वीट किया था, रिचर्ड ब्रैंसन ने शायद से, उसका जो फर्स्ट ट्वीट है उसको एनएफटी बना दिया, उसको बेच दिए कुछ मिलियन डॉलर्स में। तो बेसिकली कोई भी डिजिटल एसेट्स को बेचा जा सकता है, खरीदा जा सकता है, कोई भी डिजिटल एसेट को, किसी का ट्वीट हो गया, कोई वीडियो हो गया यूट्यूब पे, उसको बेच देंगे तो उसका एक टोकन क्रिएट करते हैं और उसको ब्लॉकचेन के ऊपर डाल देते हैं। I think so ये प्रोसेस है एनएफटी का। I am not a NFT engineer, तो मेरे को एकदम डीप में इसके बारे में नॉलेज नहीं है, लेकिन जितना मैंने सुना है उसका मैं बता रहा हूँ कि भाई उसको ब्लॉकचेन के ऊपर डाल देते हैं तो बेसिकली आप वो पर्टिकुलर टोकन के ओनर हो जाते हो। तो वो मार्केट में अगर उस पर्टिकुलर एनएफटी का, उस पर्टिकुलर टोकन का, या फिर जो भी पर्टिकुलर चीज वीडियो या फोटो या ट्वीट उस चीज से उस टोकन से अटैच्ड है, उसका प्राइस बढ़ेगा। जो आपके पास जो लिटरली वो वैल्यू है, मतलब जो आपके पास वो एसेट है, उसका भी वैल्यू बढ़ेगा एंड उसको आप बाद में सेल कर सकते हो। It's like a digital painting. कैसे पहले के जमाने में लोग कैसा आर्ट वगैरह कलेक्ट करते थे, अब लोग एनएफटीज कलेक्ट करने लगे हैं।
एंड एक बंदे ने सारी एनएफटीज को उठा के टॉरेंट के वेबसाइट पे डाल दिया है। तो अगर आपको देखना है कौन कौन सा एनएफटी अवेलेबल है, मतलब वो ऑफ कोर्स मतलब मिलेगा तो नहीं, आपको डाउनलोड करके देख सकते हो कौन कौन सा इमेज है, आ, लेकिन ड्यू टू ब्लॉकचेन और वो सिक्योरिटी की वजह से वो एक्चुअली में जिसका है उसी को बिलोंग करता है। सो या।
गजब चीज है भाई पब्लिक को बेवकूफ बनाने के। लेकिन जो मेटावर्स है इसके अंदर तो डेफिनेटली ये चीज काम आने वाली है। उसके बाद एक बात करूं तो wifi 7 के बारे में न्यूज आ रही है कि भाई wifi 7 कुछ टाइम में लॉन्च हो सकता है एंड wifi 6 से बहुत ज्यादा सुपीरियर हो सकता है। तो मोस्ट प्रोबेबली मीडियाटेक Announce कर सकता है, देखते थोड़ा सा वेट करो। बाकी मैं ना गई आप लोगों को मैंने पूछा था कि भाई मेरे को टीवी का कंटेंट बनाना है, टीवी परचेज करना है, तो मैंने दो टीवी प्लान करके रखी है, मतलब मैंने दो टीवी देखा है, एक मोटोरोला का ZX Pro करके है और एक थॉमसन का ओथ Pro Max करके है। दोनों फोर के टीवी है, 43 इंच, दोनों के अंदर आईपीएस पैनल है। मोटोरोला के अंदर भाई Dolby Vision and Dolby Atmos दोनों है, मस्त साउंड बार वगैरह भी दिख रहा है। लेकिन जो ये है थॉमसन का ओथ Pro Max, भाई इसके अंदर हमको ना Dolby Atmos and Dolby Vision तो नहीं है, लेकिन डॉल्बी का डिजिटल साउंड है, एचएलजी वगैरह है, H D R ten plus का सर्टिफिकेशन वगैरह भी है। लेकिन ना मैं कंफ्यूज ये हो रहा हूँ कि लाइक दोनों का जो ब्राइटनेस है वो डिफरेंस है। लाइक जो मोटोरोला का है उसमें थ्री फिफ्टी निट्स का ब्राइटनेस है और जो थॉमसन का है भाई उसके अंदर हमको साढ़े चार सौ निट्स का ब्राइटनेस देखने को मिलता है। तो मतलब आईपीएस पैनल तो ऑफकोर्स आईपीएस पैनल है, मेरे को आईपीएस पैनल ही चाहिए क्योंकि मैं कभी कभी पीसी से भी लगा के यूज करता हूँ, तो आईपीएस पैनल का कलर वगैरह थोड़ा ज्यादा मतलब फेंकता नहीं है, उल्टा पुल्टा कुछ भी कलर नहीं दिखाता भाई फेक। तो ये चीज मेरे को ठीक लगता है आईपीएस पैनल का। तो अभी आप लोग मेरे को बताओ कि भाई ये थॉमसन का टीवी लेके रिव्यू किया जाए या फिर ये मोटोरोला का ZX Pro लिया जाए, मेरे को डेफिनेटली बताना आप लोगों का क्या मानना है। और किसी के पास अगर है इनमें से कोई भी टीवी तो अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करो भाई। बाकी ये थी सारी गैजेट्स की न्यूज़। अब हम लोग पीसी वर्ल्ड में बढ़े। भाई यहाँ पर एक न्यूज़ आ रही है कि जो एप्पल वाला है, ऐसा सुनने में आ रहा है, मतलब एक पेटेंट आया उसके अकॉर्डिंग एप्पल वाला फोल्डेबल मैकबुक के ऊपर काम कर रहा है। मतलब ये समझ लो ये एप्पल का मैकबुक है एंड इसको बीच में से आप फोल्ड कर दोगे। I mean of course MacBook तो फोल्ड होता ही है, मतलब लीड फोल्ड होता है उसका, लेकिन ये पूरा एक टैब फोल्ड हो जाएगा। ओके ठीक है, आने दो भाई, क्या है, थोड़ा सा वेट करो, देखते क्या करते हैं भाई। फ्यूचर बहुत तगड़ा होने वाला है भाई टेक्नोलॉजी का। तो यार इतना ही था आज का इस tech news में। आई होप आपको पसंद आएगी। पसंद है लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो and thank you so much for watching this guys, bye.